स्वागत है आप सभी का exam location YouTube channel पर। देखिए अभी अभी मेरे पास ये नोटिस आया है जो कि है तीन सितंबर का, लेकिन अभी तक ये काफ़ी स्टूडेंट्स के पास नहीं पहुंच सका है और मैंने यूट्यूब पर सर्च भी किया था तो इसके ऊपर किसी ने वीडियो भी नहीं बनाई है, तो मैंने सोचा कि सभी को इन्फॉर्म कर दिया जाए। ये है स्टैंडिंग ऑर्डर और ये जो है वो rajasthan police constable की वैकेंसी के लिए है, जिसकी अभी पिछले ही महीने कहा था कि सितंबर से ऑनलाइन होंगे फॉर्म। तो इसका जो पूरा डेटा आ गया है कि कैसे ये भर्ती होने वाली है, क्या-क्या इसमें पूरा दिया हुआ है। तो हम देखते हैं इसमें क्या कुछ दिया हुआ है, जो हमारे काम की चीज़ है उनको देख लेते हैं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं, हम अपना जो नंबर है व्हाट्सअप का वो दे देंगे, तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं तो हम rajasthan police constable का एक ग्रुप बना देंगे, जिससे कि सभी को टाइम टाइम से इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और कुछ क्वेश्चंस होंगे आपके तो उसका भी जवाब हम दे सकें। तो चलिए देखते हैं इसमें जो हमारे काम की चीज़ है वो क्या-क्या है। यहाँ पर यहाँ पर देख लेते हैं हम एज रिलैक्सेशन। सबसे पहली बात तो यहाँ पर एज रिलैक्सेशन क्या दिया हुआ है इसमें हम देखते हैं कि मिनिमम तो 18 इयर्स होती है, सभी को पता है। जो मैक्सिमम है वो है 23 इयर्स और ये जो डेट है वो 1 जनवरी के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं होगी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो रिलैक्सेशन दिया हुआ है वो दिया हुआ है 5 ईयर का। तो यहाँ पर सभी को जो भी देख सकते हैं 5 ईयर मैन कैंडिडेट जो कि एस सी एस टी और O B C non creamy layer से हैं, ई डब्ल्यू एस को भी यहाँ पर शामिल किया गया है, उनको 5 साल का एक्स्ट्रा दिया हुआ है। तो 23 प्लस 5 28 जो कि नॉर्मल हमारा रहता है हमेशा। यहाँ पर 10 साल का दिया हुआ है और वो दिया हुआ है वुमेंस के लिए। अब आगे देखते हैं हमारे काम की चीज़ जो है एक्स सर्विसमैन वालों के लिए यहाँ पर देख सकते हैं 42 ईयर दिया हुआ है। फिज़िकल कैसा होगा, फिज़िकल जो हमारा पहले वाला था उसी का है पूरा, जो मेंस का है वो 168 है, वुमेंस का 152 सेंटीमीटर हाइट है। और ये है सहरिया जो ट्राइब है उनके लिए डिस्ट्रिक्ट 12 160 सेंटीमीटर और वुमेंस के लिए 145। चेस्ट जो है दोस्तों 81 और फुलाने के बाद में 86 जो कि हमेशा रहती है, वुमेंस के लिए यहाँ पर नहीं होता है। और नेक्स्ट बात करते हैं हम यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जिसमें कि काफ़ी बदलाव किया गया है। जो डिस्ट्रिक्ट police की ड्यूटी होती है उसमें आपका ट्वेल्थ कर दिया गया है, जो कि पहले टेंथ का था उसमें अब ट्वेल्थ लगेगा। तो काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने टेंथ की हुई थी और वो देख रहे थे, तो वो अब नहीं देख पाएंगे यहाँ पर, अब ट्वेल्थ कर दी गई है। और जो आर ए सी बटालियन है उनके लिए यहाँ पर टेंथ पास है, जो कि पहले आठवीं होती थी उसको टेंथ कर दिया गया है।
नेक्स्ट यहाँ पर एक police टेलीकम्युनिकेशन की भी है, आप देख सकते हैं senior secondary in science and with physics and math. तो जिनके पास ट्वेल्थ में मैथ्स थी उनके लिए है यहाँ पर police टेलीकम्युनिकेशन के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखते हैं क्या हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। जो फीस होगी वो 500 और 400 रुपये है, देख सकते हैं आप। नेक्स्ट बात करते हैं हम यहाँ पर हमारा जो इम्पोर्टेंट है रिटन टेस्ट, जो कि सबसे मेन है। इसमें दोस्तों हालांकि वैसे तो कुछ बदलाव नहीं किया गया है, पर थोड़ा सा चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो एग्ज़ाम होगा वो हमारा 150 मार्क्स का होगा, जो कि पहले 75 का होता था। पिछली बार क्या था कि हर एक क्वेश्चन आधा नंबर का था, लेकिन इस बार एक क्वेश्चन एक नंबर का ही होगा। और नेगेटिव इसमें एक बटा चार होगी, यानी कि अगर आप एक को चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका एक नंबर कट हो जाएगा। जो पूरा सिलेबस है वो आप देख सकते हैं, पहले की तरह ही है। रीजनिंग और कंप्यूटर के साठ क्वेश्चन, मार्क्स भी साठ हैं, और general knowledge, general science, current affairs के थर्टी फाइव हैं, और वुमेन एंड चिल्ड्रन के यहाँ पर दस दस आप देख सकते हैं, बाकी के फोर्टी फाइव हैं राजस्थान जीके के। तो सिलेबस जो है वो पूरा पिछले बार वाला ही है, लेकिन मार्क्स यहाँ पर बढ़ा दिए हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखते हैं फिज़िकल के लिए जो है वो फिज़िकल आपका कितने मार्क्स का होगा, ये देख सकते हैं थर्टी मार्क्स का यहाँ पर फिज़िकल होगा, तो वन फिफ्टी प्लस थर्टी इस तरह से हो जाएगा। एनसीसी और जो होम गार्ड के हैं वो टेन टेन नंबर यहाँ पर किए गए, इस तरह से यहाँ पर दो सौ मार्क्स बनेंगे। और जो कांस्टेबल ड्राइवर के लिए है वो उस पर यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स का है। फिज़िकल यहाँ पर उम्मीद हम ये लगा रहे थे कि यहाँ पर टाइमिंग के हिसाब से नंबर मिलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं किया गया है। पाँच किलोमीटर रनिंग है और इसका टाइम है ट्वेंटी फाइव मिनट्स, जो कि नॉर्मल होता है। वुमेंस के लिए यहाँ पर थर्टी फाइव मिनट्स हैं और एक्स सर्विसमैन के लिए थर्टी मिनट्स। तो फिज़िकल में इतना कोई वो नहीं है, हार्ड नहीं है, नॉर्मली है। तो ये सब इम्पोर्टेंट जो भी था वो हमने यहाँ पर करा दिया है, बाकी इसमें कुछ ऐसा इम्पोर्टेंट है नहीं। अगर आपको अभी भी कुछ लगता है तो आप हम कमेंट कर सकते हैं। बाकी इसका पीडीएफ के लिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं या कमेंट भी करेंगे। बाकी हम कोशिश करेंगे आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया जाए। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए, और मैं चाहूँगा कि आप चैनल से जुड़े रहें, इसलिए सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि यहाँ पर police constable की टाइम टाइम पर जो भी न्यूज़ आएगी वो मिलती रहेगी आपको। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।